राजधानी जयपुर और जोधपुर में रविवार सुबह सुबह कुछ इलाकों में बूंदाबांदी हुई। जी हां, आज का मौसम सुबह का असर आया है। इससे पूर्व शनिवार को अजमेर, टोंक, चूरू, भरतपुर, कोटा, झालावाड़, चित्तौड़गढ़ समेत कई जिलों में बारिश हुई और टोंक अजमेर में हो रही बारिश से बीसलपुर बांध में पानी बढ़ने लगा। पिछले 24 घंटों में पैंसठ एमएम तक बरसात हुई और आज यानी कि रविवार को जयपुर सहित 24 जिलों में आंधी और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। पिछले 24 घंटों के दौरान सर्वाधिक बारिश भरतपुर के दीग में पैंसठ एमएम दर्ज हुई और कोटा, सीकर, दूदू, किशनगढ़ के एरिया में एक इंच से ज्यादा बरसात हुई। बादल छाने बारिश होने से प्रदेश के तापमान में भी गिरावट हुई। जयपुर, अजमेर, सीकर, पिलानी, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, धौलपुर में दिन का अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला गया। मौसम विशेषज्ञों की माने तो उनके मुताबिक मानसून की ट्रफ लाइन उत्तर भारत से शिफ्ट होकर वापस जो है गंगानगर दिल्ली के आसपास सक्रिय हो गई है। इसके कारण Rajasthan की बीकानेर, जयपुर, भरतपुर संभाग के जिलों में आंधी बारिश का दौर जारी है। जी हाँ, मानसून की ट्रफ लाइन Rajasthan के मध्य से होकर गुजरने के बजाय शिफ्ट हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक यह ट्रफ लाइन अब दक्षिण Rajasthan के इलाकों को छूते हुए हिमालय की ओर शिफ्ट हो गई है। ऐसे में तेज बारिश का दौर फिलहाल जो है थम गया है। इसके बावजूद भी पिछले दो दिन से आसमान में ऐसा परिसंचरण बना है कि प्रदेश के कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही है। शनिवार को करीब 20 जिलों में बारिश हुई थी और आज आपको बता दें कि रविवार को आज भी प्रदेश के 24 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तो भरतपुर और धौलपुर जिले में तो भारी बारिश की चेतावनी भी जारी की गई है। हालांकि मौसम विभाग का ये कहना है कि 15 जुलाई तक मौसम की रफ्तार थोड़ी धीमी रहने वाली है। इसके बाद एक बार फिर से प्रदेश में तेज बारिश का सिलसिला शुरू होगा, ऐसी संभावना जताई गई है। तो मौसम केंद्र जयपुर की ओर से जारी जो है बुलेटिन के मुताबिक रविवार को प्रदेश के 24 जिलों में भारी बारिश की जो है संभावना जताते हुए अलर्ट जारी किया गया है और ये येलो अलर्ट 50 नए जिलों के बजाय पुराने 33 जिलों के हिसाब से जारी किया गया है। इससे स्पष्ट है कि एक तिहाई प्रदेश में रविवार को बारिश होने के आसार हैं। जिन जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जो है जारी किया गया है उनमें अजमेर, अलवर, बांसवाड़ा, बारां, भरतपुर, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, दौसा, धौलपुर, जयपुर, झालावाड़, झुंझुनू, करौली, कोटा, प्रतापगढ़, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक और साथ ही साथ बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, नागौर और गंगानगर जिले शामिल हैं। इनमें 24 में से इन बता दें कि इनमें 24 में से दो जिलों में धौलपुर और भरतपुर में भारी बारिश की चेतावनी है और इस बार प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई, लेकिन पश्चिमी Rajasthan के जिले बारिश का इंतजार करते रह गए। हालांकि इनकी इन, इनमें यहाँ पर जो है हल्की बारिश हुई, लेकिन यह सामान्य बारिश से काफी कम है। जून में भी प्री मानसून के दौरान कुछ क्षेत्रों में बादल बरसे, लेकिन मानसून की बारिश उम्मीद से बहुत कम हुई और मौसम विभाग की ओर से कई बार बारिश की संभावना भी जताई गई। बादलों की आवाजाही जो है खूब रही, लेकिन अधिकतर दिनों में बादल बिना बरसे ही चले गए। मौसम विभाग के मुताबिक आगामी तीन दिनों में भी बाड़मेर, जैसलमेर और जोधपुर में बारिश की संभावना नजर नहीं आ रही है।